ऐसा इसीलिए क्योंकि ये टॉपिक आपको पूरे YouTube पे नहीं मिलेगा, अगर मिल भी गया तो अच्छी बात है, क्योंकि ये मैंने आए दिन प्रैक्टिकल कर रहा हूँ। ओके, अभी जितने भी Gym Beginners हैं उन्होंने हाल ही में स्टार्ट किए हो जिम, उनके माइंड में एक सवाल बहुत ज़्यादा पिंच करता है। कौन सा है? कि भैया हम बेंच प्रेस अच्छी नहीं लगा पाते, डेड लिफ्ट अच्छी नहीं लगा पाते हैं, बारबल स्क्वाट वो भी अच्छी नहीं लगा पाते। और एक्चुअल में क्या हुआ, मेरी जिम में अभी बहुत सारे Gym Beginners आ रहे हैं और उनका सवाल ये आता है लगभग दो से तीन महीने जब हो जाते हैं जिम करने के बाद तब। मेरी बात सुनिए, जब आप Gym Beginners नाम लग जाता है इसका मतलब क्या समझते हो आप? कि आप हर एक सिचुएशन में जो वर्कआउट कर रहे हो उसके लिए न्यू, एक तरीके से नए। जैसे कि मान के चलो आपको बेंच प्रेस करना है तो आपको पहले बेंच प्रेस नहीं लगवाई जाएगी, पहले आपको लगवाई जाएगी पुशअप्स। ओके, ये जो आपके बेसिक्स है ना, जैसे कि मान के चलो आपके बॉडी वेट स्क्वाट हुए, ठीक है, ये सब पहले आपको करवाया जाएगा। अगर एक नॉर्मल और आसान भाषा में कहूँ तो पहले आपको आपकी बॉडी का वजन उठवाया जाएगा, ना कि मशीन। अगर आप इस गलत फहमी में रहते हो कि आप सीधी मशीन पर ही जाके वर्कआउट करने लगोगे एक अच्छे तरीके से with proper muscle mind connection, बहुत बड़े भ्रम में जी रहे हो आप। और ये गलती मैंने भी की थी आज से दस साल पहले, सीधा मशीन पर वर्कआउट करता था, इसकी वजह से मुझे अपनी बॉडी में इम्बैलेंस देखने के लिए मिलने लगा था, जैसे कि हल्का सा हाथ टेढ़ा जाना और हल्का सा शोल्डर ऊपर आना। और मसल इम्बैलेंस के पीछे का भी एक बहुत बड़ा रीज़न दूंगा मैं, जरा सुनिए आगे जाके। अब यहाँ पर बहुत से लोग जो बिगनर्स थे वो आगे जाके वर्कआउट करने लगे, अच्छा ठीक है, मसल माइंड कनेक्शन बनने लगा और उनकी बॉडी में भी ग्रोथ देखने के लिए मिली। अब यहाँ पर क्या हुआ, मैं उनको ज़्यादातर डंबल प्रेसेस ही करवाता हूँ, ठीक है, बेंच प्रेस मैं बहुत कम लगवाता हूँ। अब उसमें से क्या हुआ, एक बिगनर ने बेंच प्रेस करने की कोशिश की थी, जस्ट जिस दिन मैं था नहीं, मैंने वर्कआउट नहीं बता पाया था और वो अपने हिसाब से लगा रहे थे, तो उन पे वो बेंच प्रेस अच्छे से नहीं हो पाई, मतलब अच्छा वेट नहीं उठा पाए। अब इससे उन्होंने कहा कि भैया हमारा मसल मास बढ़ रहा है, डंबल हम अच्छे से लगा लेते हैं, ठीक है, बॉडी में पावर भी है, तो हम बेंच प्रेस क्यों नहीं लगा पा रहे हैं, डेडलिफ्ट क्यों नहीं लगा पा रहे, स्क्वाट क्यों नहीं लगा पा रहे हैं। देखिए एक मेरी बात सुनिए अच्छे से, आजकल चल क्या रहा है, आपने थोड़ी बहुत वीडियोस देखी सोशल मीडियाज पर कि भैया देखो बेंच प्रेस किस तरीके से उठा रहे हैं दो सौ किलो, ठीक है, आपकी डेडलिफ्ट लगा रहे हैं तीन सौ किलो और स्क्वाट लगा रहे हैं। सिर्फ आपने उनको ये देखा, उनका बैकग्राउंड चेक नहीं किया कि वो किस फील्ड से आते हैं, वो बॉडी बिल्डर है या एक पावर लिफ्टर, देखा क्या? नहीं देखा। उनकी फील्ड को चेक किया? नहीं किया। तो आप कैसे सोच सकते हो कि उनकी तरह आप वजन उठा सकते हो? सबसे पहली बात। दूसरी बात, आप मसल को बिल्ड करने आए हो, मसल को बिल्ड करने के लिए और मसल को डैमेज करने के लिए ऐसी बहुत सी टेक्निक रहती हैं जो कम वेट से भी डैमेज किया जाता है।
प्राइमरी गोल समझो बॉडी बिल्डर का क्या होता है, मसल को डैमेज करना सेफ तरीके से, ना कि एक मैक्सिमम वेट उठाना। वो उनका पावर लिफ्टर्स का काम है, वो अपना काम कर रहे हैं प्रॉपर, अच्छे से कर रहे हैं वो, लेकिन आप अपना नहीं कर रहे हो। और दूसरी बात यहां पर ये और सुनिए कि मैंने आपको बेंच प्रेस पर प्रैक्टिस कराई ही नहीं है मसल को डैमेज करने के लिए, तो आप कैसे सोच सकते हो कि उस पर हैवी से हैवी चले जाओगे? उस मूवमेंट की आपने प्रैक्टिस की नहीं है। अब यहाँ पर बहुत से लोग कहेंगे भैया हाँ हमने तो डंबल प्रेस से ही प्रैक्टिस की थी तो बेंच प्रेस भी सेम ही हुई ना। सेम हुई, लेकिन वो रॉड से की जाती है। जब रॉड का एक जो वेट होता है ना, एक ही ऑब्जेक्ट पर टिका हो, वो चीज अलग होती है। और यहाँ पर जो डंबल है ना, डंबल है ना, वो दोनों अलग अलग हाथों पे है। थोड़ा बात को समझो, अगर नहीं तो आपको मेरी बातों पर विश्वास नहीं हो, आप जाकर देख सकते हो, मतलब करके देख सकते हो अपनी जिम में कि जो रॉड है उसका बैलेंस अलग होगा और जो डंबल है दोनों हाथों पर उठा रहे हो उसका बैलेंस अलग होगा। और इसके पीछे का भी रीजन है। फिर यहाँ पर बहुत से लोग कहते हैं ना कि भैया बेंच प्रेस किस लिए मंगाई है, वो इसलिए मंगाई है जिससे कि ट्रैफिक को डिवाइड कर सकूं, इसलिए नहीं कि आपको बेंच प्रेस ही लगवाना है। और ये भी सुनिए कि यहाँ पर मैं डंबल प्रेस किस लिए लगवाता हूँ, वो इसलिए क्योंकि बिगनर्स का ज़्यादातर पोस्चर गड़बड़ होता है, कहीं एक कंधा ऊपर है कहीं एक कंधा नीचे है। और इसमें अगर मैं बारबल से एक्सरसाइज करवाऊंगा तो जो आपकी बॉडी में अनबैलेंस है वो और ज़्यादा बढ़ता चलेगा। एग्जाम्पल के तौर पर इसे समझिए कि जो बाइसेप्स के लिए जो बारबल होती है उस पर आप करिए एक साल तक, उसमें आप ये देखोगे कि आपका एक हाथ बड़ा और एक हाथ छोटा ही मिलेगा, क्योंकि आपने ऑलरेडी मसल इम्बैलेंस कर लिया है बचपन से। जैसे कि आप बहुत से लोग इंडिया में क्या करते हैं, सीधे हाथ से ही काम करते हैं, उल्टे हाथ को एक वो नहीं देते प्रायोरिटी, प्राथमिकता, और वो इसलिए क्योंकि इसको अपशगुन माना जाता है <laughs> उल्टे हाथ को। सो इसकी वजह से क्या होता है, हम सीधे हाथ से ही काम करते रहते हैं। सिलेंडर उठाना हुआ, बाल्टी उठाना हुई, कुछ भी काम करना हो हैवी या लाइट, सिर्फ सिंगल हाथ से, ठीक है। मसल माइंड कनेक्शन भी इसी हाथ का बढ़िया रहता है। इसकी वजह से क्या हुआ, ये ज़्यादा बड़ा हो जाता है। अब इसके बाद आपने क्या किया, जिम में आके बाइसेप के लिए बारबल लगाना स्टार्ट करी, तो जो मैंने बोला ना कि रॉड पे पूरा वजन रहता है, तो इसका मतलब ये है अगर आप दोनों हाथों से उठाने जाओगे तो ज़्यादा से ज़्यादा एफर्ट वो आपका ये वाला हाथ ही लगाएगा, ना कि ये वाला, ठीक है। ये वाला तो उतना ही लगाएगा। आपने देखा होगा कि बहुत से बिगनर्स ऐसे होते हैं, जब भी वो फेलियर की तरफ बढ़ते हैं तो उनका सबसे ज्यादा लेफ्ट हाथ ही क्या करता है, गिव अप, और सीधा हाथ है वो लगातार उठते चलता है। और वो हर बार जब ऐसा करते रहते हैं तो क्या होता है, इसकी पावर कम ही रह गई और इसकी पावर बढ़ती रही। अब इसके सिर्फ दो सॉल्यूशन है, जिसमें से सिर्फ मैं एक को ही बेटर मानता हूं, उसके पीछे का भी रीजन दूंगा मैं कि यहां पर मैं सिर्फ डंबल से ही एक्सरसाइज करवाऊं तो इससे क्या होगा, जितनी इस हाथ में दम रहेगी वो अपना लगाएगा एफर्ट, और जितनी इस हाथ में दम रहेगी वो उतना लगाएगा एफर्ट। जैसे मान के चलो इससे मैंने दस लगाए, ठीक है, तो इससे आठ लगाऊंगा एक शुरुआत में, जब तक कि मेरे में पावर नहीं है इस हाथ में। फिर बाद में जाके इससे मैं कोशिश कर करके नाइन पे लाऊंगा, टेन पे लाऊंगा, बल्कि थोड़ी मैं इससे एक्स्ट्रा ही लगाऊंगा क्योंकि ये सीधे हाथ से कमजोर है मेरा उल्टा हाथ। तो ऐसे क्या होगा, फ्यूचर में ये अपना वजन खुद उठाते उठाते ये इसके बराबर आ जाएगा। तब then आपको देखने के लिए मिलेगा कि मसल इम्बैलेंस भी दूर हो गया है और जो पावर का भी इम्बैलेंस था वो भी दूर हो चुका है। फिर then आप ये सब पोस्चर ठीक करके बेंच प्रेस पर जाइए, मतलब जो भी करना है बारबल से वो कर सकते हो, क्योंकि आपका मैक्सिमम जो बैलेंस है वो बराबर हो चुका है। अगर इम्बैलेंस में ही शुरुआत में ये सब करते हो तो ये सब गलत है, ठीक है। ये वीडियो बहुत से लोगों को शायद समझ में नहीं आ रही होगी या आ गई होगी बहुत से लोगों को, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा बेसिक और आराम से ही बताया है, एक एक चीज़ को प्रैक्टिकली बताते हुए। और मैं आपको लास्ट में एक और बार बताना चाहता हूँ कि इस वीडियो को ज़रा रिपीट करके देखिए, और वो भी ऐसा इसीलिए क्योंकि ये टॉपिक आपको पूरे YouTube पे नहीं मिलेगा। अगर मिल भी गया तो अच्छी बात है, क्योंकि ये मैंने आए दिन प्रैक्टिकल कर रहा हूँ, लोगों पे देख रहा हूँ, और जो पूरा दस साल में अभी मैंने जो सीखा है ना थोड़ा बहुत, वो मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है। सो इसलिए इसे जरूर दोबारा देखिए, खासकर बिगनर्स और जिनका बॉडी में इम्बेलेंस है, अगर वो इंटरमीडिएट लेवल पर भी पहुंच चुकी है तब भी, ठीक है। बॉडी बनाना बड़ी बात नहीं है, एक सही बॉडी और सही स्ट्रक्चर में बॉडी को डेवलप करना वो बड़ी बात है। थोड़ा बात समझिए मेरी, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। स्टाइल दूसरे के कॉपी करने से कुछ नहीं होगा, सोशल मीडिया की हवाबाजी पर चलने पर कुछ नहीं होगा। जो चीज़ें प्रैक्टिकली है उसे देखना पड़ेगा। अगर नहीं देखोगे हमेशा ही विश्वास मानो, एक अपनी लैंग्वेज में बोलूँ तो चटकोगे। <laughs> चटकना इन द सेंस ये है कि मतलब आपने देखा नहीं है कि बहुत से लोग अपना शोल्डर इंजर्ड कर बैठते हैं, ठीक है, अपने लंबर स्पाइन में प्रॉब्लम ले बैठते हैं, हिप जॉइंट चला गया, जो उनकी कलाई है कई बार दुखने लगती है और कई बार तो लोगों की ब्रेक भी हो जाती है, मैंने देखा भी है, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि जिस तरीके से वो वेट उठाते हैं तो जाना ही है ऐसे करके ऐसे। तो यहाँ पर एक कलाई का नेचुरल सपोर्ट रहता है बॉडी के हिसाब से, वो प्रॉपर नहीं रह पाता है। अब एक और मैटर यहाँ पर क्रॉस हो सकता है कि आपने देखा होगा वेट लिफ्टिंग वालों को वो ऐसे ही उठाते हैं ज़्यादातर, उनकी कलाई ऐसी रहती है, लेकिन उनका मैटर कुछ और है, उनकी कलाई की जो ताकत है और जो सपोर्ट लेती हुई उन्होंने काम किया है वो कुछ और है, ठीक है, मुकाबले उनके जो बिगनर्स आए हैं हाल ही में जिम ज्वाइन की उन्होंने। और इसके पीछे का भी रीज़न मैं किसी और वीडियो में दे दूंगा, अच्छे से बात करूंगा, क्योंकि ये टॉपिक भी आपको समझाना ज़रूरी है। मैं समझता हूँ यार, देखो छोटी से छोटी चीज़ आपको बताना, क्योंकि मुझे पता है वो आपको फ्यूचर में कितना बड़ा डैमेज दे सकती है और आपके गोल को कितना ज़्यादा दूर कर सकती है, ठीक है। सो ये था टॉपिक, I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा, और जो मैंने आपको ये थोड़ा बहुत जो समझाने की कोशिश की है, जितना ही मुझे आता है, एक्सपीरियंस किया है, वो आपने अच्छे से समझा होगा। और आपने जो मेरी इतनी देर तक बात सुनी उसके लिए thank you.